थाने सर विधान सभा शेतर से भाजपा के विधायक सुबाज सुधा को हर्याना सरकार की कैबिनेट में राज्या मंत्री सवतंतर पर भार बनाया गया है जिसके बाद जहाँ उनके निवास पर बदाई दिने वालों का ताता लगा हुआ है वही रादोर के वान नंबर ग्यारा सिथ सुधा के कुनमे में बड़े भाई लगने वाले सरदार अमरीक सिंग सुधा के गर में भी खुसी का महोल है मंगलवार देर रात को ही अमरीक सिंग सुधा के गर सहर के काफी संख्या में लोग बढ़ाई देने पहुँचे इस मोके पर लोगों ने मठाई बाट कर वै डांस कर अपनी खुसी का इजहार किया औरोपंच चरणजी सिंग सुधा ने बताया कि घर में उसी का महोल है उनने का कि थाने सर हलके के साथ साथ रादोर्ग शेते से भी काफी लोग सुभाद सुधा से जुड़े हुए है बहुत बहुत खुशी का महोल है जैसे हमें पता चरण रहा था सुबह से ही लोग बढाई देने के लिए घर पर पहुंच रहे थे पर जब तक मीडिया में और शापत ग्रहन में बिल्कु फाइनल नहीं हो गया तब तक हमें रहा कि एक बार फाइनल हो जाए फिर हम सब अपनी बड़े सबी साथियों का शीरवात लेगे और सबी कम्भू मिठा करें वहीं अमरिक सिंग ने कहा कि वह इसके लिए पूरे भाजपा हाइकमान की आभारी हैं पूरे दिल से भारी हूं कि आज उन्होंने हमारे उपकार की है और मैं निच्चा से कहता हूं कि इस एरिये का बहुत विकास करेंगे रदोर का भी बहुत विकास होएगा, सभी प्रियाबी बरादरी हम सभी उनका भारव्यक्त करते हैं से हम सब का वही भाजपा नेता लक्टर वीमल गरग ने कहा कि भाजपा सरकार ने उत्री हर्याना से जहां पहले मुख्य मंत्री बनाया था अब मंत्री भी बनाकर सभी का दिल जीत लिया है तो हमारे लिए बौत ही बात है कि हमारे ही परिवार का एक आदमी जो है आज हर्याना केबनेट में मंत्री बनाया थाने इसर के विदाक सुबा सुधा हर्याना के मंत्री मंडल में पंजाबी चहरे के रूप में उबर कर सामने आए हैं ऐसे में इन लोक सवाचुनाओं में एक बड़े पंजाबी नेता के रुप में परदेश सरकार का परचार परसार भी कर सकते हैं Bureau Report, नवदेश टाइम्स